नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे चैप्टर नंबर थ्री है geography का, जिसका नाम है Water Resources। तो NCERT का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसके हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 115 MCQs को आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Rana Pratap Sagar dam is located in. तो आपको बताना है राणा प्रताप सागर डैम कहाँ पर लोकेटेड है। फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है Orissa, second option is Uttarakhand, third option is Rajasthan and fourth option is Andhra Pradesh. तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, Rajasthan is the correct answer of question number one. Question number two देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहा गया, bamboo drip irrigation system is prevalent in. तो bamboo drip irrigation system mainly कहाँ पे प्रिवेलेंट है ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है Manipur, second is Meghalaya, third option is Mizoram and fourth option is Madhya Pradesh. तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, Meghalaya is the correct answer. ठीक है, next question is question number three. Meghalaya में आपको पता होगा बहुत ज़्यादा बा, बा, बारिश भी होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा गया which option are true for dams. तो डैम से रिलेटेड कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। फर्स्ट दिया गया they check the sediments flow in the river, गलत है। Next is dams have help provide ample water for agriculture, बिल्कुल सही है। थर्ड में दिया गया they have solve problems of drought in central India, ये चीज़ गलत है। और फोर्थ में क्या दिया गया है, dams have helped in power generation. ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो इस क्वेश्चन का अगर आंसर देखा जाए तो देखिए यहाँ पर they have check the sediments flow in river, ये तो गलत है। बाकी have help provide ample of water for agriculture, क्योंकि आपको पता होगा जो वाटर होता है डैम में उसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है प्लॉट्स में, एग्रीकल्चरल फील्ड्स में, ये चीज़ सही है इरिगेशन पर्पज़ के लिए। थर्ड में दिया गया है सेंट्रल इंडिया में जो ड्रॉट्स की प्रॉब्लम आती थी वो भी कहीं ना कहीं इसने सॉल्व की है। और साथ ही साथ dam serve power generation, power generation में भी डैम ने हेल्प किया है। तो इसमें बी, सी और डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है। इसमें कहा गया नर्मदा बचाओ आंदोलन इज एसोसिएटेड विद। अब आपको बताना है नर्मदा बचाओ आंदोलन किससे एसोसिएटेड है, तो ये ऑप्शन है इसका A, that is Sardar Sarovar dam. Next is question number five. इसमें कहा गया the remote village that has earned rare distinction of being rich in rain water. तो रेन वाटर में जो रिच रहा है रिमोट विलेज, उसके बारे में आपको बताना है ये कौन सा विलेज है। ठीक है, तो फिफ्थ में क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो इसका आंसर है गिंडथूर। ठीक है, तो C option is correct. Next question is question number six. इसमें कहा गया name the state where where almost all the houses traditionally had tankas. ठीक है, तो टैंक्स या टैंकाज की अगर बात करी जाए तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसमें सारे हाउसेस के बाद टैंकाज हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है राजस्थान। सेवन देखते हैं, which of the following river is not having any multipurpose project. देखिए आपको बताना है कौन सा ऐसा स्टेट है, कौन सा ऐसा रिवर है जिसपे कोई भी मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट मतलब डैम नहीं सिचुएटेड है, नहीं बनाया गया है जिसपे। तो सेवेंथ क्वेश्चन में अगर आप फर्स्ट ऑप्शन देखें उसमें कहा गया सतलज बिल्कुल गलत है, महानदी बिल्कुल गलत है क्योंकि हीराकुड इसी पे ही है, नर्मदा भी गलत है। इसका जो सही आंसर है वो क्या है, Yamuna is the correct answer, that is option number D, Yamuna is the correct answer.
क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, इसमें कहा गया during whose reign were the dams, lakes and irrigation system build extensively. तो बहुत ज़्यादा हाई, बहुत ज़्यादा मात्रा में जो डैम बिल्ड हुई, लेक्स बिल्ड हुई, इरिगेशन सिस्टम बिल्ड हुआ, ये किसके रेन में, किसके शासनकाल में ऐसा हुआ था? तो फर्स्ट ऑप्शन जो दिया गया है वो है अशोक, सेकंड ऑप्शन दिया गया है चंद्रगुप्त मौर्य, थर्ड ऑप्शन दिया गया है अकबर एंड फोर्थ ऑप्शन दिया गया है नन ऑफ दीज। तो इसका जो सही आंसर है वो है Chandragupta Maurya. Next question is question number nine, what were gulls. तो गुल्स क्या होते हैं ये आपको बताना है। गुल्स क्या होते हैं? तो ए ऑप्शन दिया गया है रिजर्वायर होते हैं, B option is artificial lake, C option is diversion channels and D option is none of these. तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या है? नन ऑफ दीज होगा। ठीक है, नन ऑफ दीज नहीं होगा। गुल्स क्या होते हैं? गुल्स होते हैं डाइवर्जन चैनल्स। थोड़ा सा गलत हो गया। गुल्स क्या होते हैं? Gulls are diversion channels. Next is question number ten. Question number ten देखिए क्या है, टेहरी डैम आंदोलन is mainly concern with the state of. अब टेहरी आपको पता होगा, टेहरी कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। तो टेहरी डैम आंदोलन जो है वो भी किससे रिलेटेड होगा? उत्तराखंड से related. That is option number A. तो टेंथ का जो क्वेश्चन है उसका आंसर है option number A. Question number eleven देखिए, इसमें कहा गया which of the, which one of the following statement is not an argument in favour of multipurpose project. तो इसमें से कौन सा ऐसा आर्ग्यूमेंट है, अ, कौन सा ऐसा आर्ग्यूमेंट नहीं है जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट के फेवर में हो। फर्स्ट दिया गया है multipurpose project bring water to those areas, ये होस नहीं होगा, this will be those areas which suffer from water scarcity. तो ए ऑप्शन तो ठीक है, इसमें कोई भी गलती नहीं है। बी ऑप्शन देखिए, multipurpose project by regulating water flow helps to control floods, ये भी सही ही चीज़ है, फ-, फ्लड को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है वाटर को। Multipurpose project lead to large scale displacement and loss of livelihood. अब यहाँ पे देखें आप, इसका एक डिसएडवांटेज दिया गया, लेकिन इस क्वेश्चन में क्या कहा गया, फेवर में हो, लेकिन ये फेवर में नहीं है, ये क्या है, ये, ये जो थर्ड स्टेटमेंट है तो अगेंस्ट है। ठीक है, तो थर्ड इलेवेंथ क्वेश्चन का जो आंसर होगा that will be option number C. D option देख लेते हैं इसी में। डी ऑप्शन में क्या कहा गया, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। तो ये देखिए फिर से एक फेवर वाला पॉइंट है, लेकिन यहाँ पर सी ऑप्शन जो होगा वो इसका सही आंसर है क्वेश्चन के हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। ट्वेल्थ में देखिए क्या कहा गया, which among the following is not a source of fresh water. अब इसमें से ऐसा कौन सा है जो फ्रेश वाटर का सोर्स नहीं है? तो ग्लेशियर आइस शीट्स पहला दिया गया, ग्राउंड वाटर दूसरा, third option is surface run off. ये तीनों के तीनों जो हैं ये फ्रेश वाटर देंगे, लेकिन जो ओशन है वो सॉल्ट वाटर का सोर्स होता है, that is not a source of fresh water. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, अकॉर्डिंग टू फाल्कन मार्क, तो फाल्कन मार्क के हिसाब से वाटर स्ट्रेस ओशन when, अब आपको बताना है वाटर स्ट्रेस ओशन कब होता है। ए ऑप्शन दिया गया है water availability is less than hundred cubic metre per person per day. ठीक है, वाटर, तो ए ऑप्शन ही जो है वो इसका सही है, that is water availability is less than, अगर वाटर अवेलेबिलिटी हर पर्सन को कितनी हो जाए, थाउजेंड क्यूबिक मीटर से कम हो एक दिन के लिए, तो क्या हो जाएगा, वाटर स्कैर्सिटी या वाटर स्ट्रेस हो जाएगा ओशन पे। Next is question number 14, which of the following is not a cause of water scarcity. Water scarcity का कौन इसमें कॉज नहीं है? तो ग्रोइंग पॉपुलेशन फर्स्ट दिया गया है, बिल्कुल है। Second is growing water intensive crop, बिल्कुल सही बात है। ऐसे क्रॉप्स ग्रो करना जो जिसमें वाटर ज़्यादा लगती है तो कहीं ना कहीं वो भी वाटर स्कैर्सिटी कॉज करता है, ठीक है, दोनों ऑप्शन सही हो गए। Third option is expansion of irrigational facility, इससे भी वाटर की स्कैर्सिटी हो जाएगी। फोर्थ ऑप्शन दिया है वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक्स, तो ये ऑप्शन गलत है क्योंकि ये वाटर स्कैर्सिटी नहीं कॉज करेगा, ये तो वाटर कंजर्वेशन के लिए है, वाटर को इंक्रीज करेगा, ठीक है। Next question, question number 15 देखते हैं। Bhakra Nangal river valley project is made on river dash. तो आपको बताना है भाखरा नंगल बहुत इंपॉर्टेंट ये डैम है, तो आपको बताना है ये किस रिवर पे लोकेटेड है, ये आपको बताना है। तो ए ऑप्शन जो है सतलज और ब्यास, यही इसका आंसर सही है। रवि चेनाब गलत है, गंगा गलत है, सोन भी गलत है, तो इसका आंसर क्या है, रवि एंड सतलज ब्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, हीराकुड डैम अभी हमने बताया था उड़ीसा में ये लोकेटेड है, और ये आपको बताना है कि ये किस रिवर पे है, तो महानदी पे है, ठीक है। तो D option is the correct answer. Question number 17 देखिए, 17 में क्या कहा गया, water of Bhakra Nangal project is being mainly used for. तो जो भाखरा नंगल डैम है उसका जो वाटर है वो मेनली कहाँ पर यूज़ होता है, किस पर्पज़ के लिए यूज़ होता है, ये आपको बताना है। तो देखिए इसको दो पर्पज़ में यूज़ किया जाता है, पहला इरिगेशन और दूसरा हाइडल पावर, मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होता है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होता है, उसमें यूज़ किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 में दिया गया the diversion channel seen in western Himalayas. तो वेस्टर्न हिमालयाज पे जो डाइवर्जन चैनल्स दिखते हैं उनको क्या कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो इसका जो आंसर है वो क्या है, गुल्स और कुल्स हैं, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। Next question is question number 19। इसमें देखिए क्या कहा गया, agricultural fields which are used as rain fed storage structures. देखिए कुछ एग्रीकल्चरल फील्ड्स ऐसे होते हैं जिनको रेनफेड स्टोरेज स्ट्रक्चर्स की तरह यूज़ करते हैं। अब इनको कहा क्या जाता है, तो ए ऑप्शन जो दिया गया है वो है कुल्स, बी ऑप्शन दिया गया है खादिन्स और जोहाद्स। तो इनको क्या कहते हैं, यही ऑप्शन इसका सही है, आगे हम नहीं बढ़ेंगे। तो इसका आंसर क्या है, khadins and johads is the correct answer. Question number 20 देखिए, 20 में कहा गया underground tanks seen in Rajasthan. जो अंडरग्राउंड टैंक्स राजस्थान में देखे जाते हैं, ठीक है, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। रेन वाटर को ये मेनली स्टोर करता है, ठीक है, जिससे रेन वाटर को हम लोग ड्रिंक भी कर सकते हैं। तो इसको कहा क्या जाता है, तो इसको कहा जाता है टैंकाज, ठीक है। तो A option is correct. Question number 21 देखिए, इसमें दिया गया है in water in western Rajasthan, western Rajasthan की बात करी गई है। Today plenty of water is available due to, अब बहुत सारा पानी अवेलेबल है वेस्टर्न राजस्थान में, ऐसा क्यों है ये आपको बताना है। आपको पता होगा राजस्थान में हमेशा पानी की कमी लगी रहती है, लेकिन वेस्टर्न राजस्थान में प्लेंटी ऑफ वाटर क्यों अवेलेबल है, तो इसके पीछे जो कारण है वो है पेरिनियल राजस्थान कैनाल। ठीक है, राजस्थान कैनाल जो है हमेशा बहती रहती है, ठीक है, इसमें पानी हमेशा रहता है, इसीलिए वाटर की स्कैरसिटी कभी यहाँ पर नहीं होती है। Next question is question number 22। The only state, एक अकेला स्टेट है, ठीक है, the only state which has made roof water rain water harvesting structure compulsory to all houses. ठीक है, तो roof water rain water harvesting जो है वो कंपलसरी किस स्टेट ने करी है? ये इकलौता ऐसा स्टेट है और वो कौन सा स्टेट है? वो है तमिलनाडु। ठीक है, साउथ में है, सदर्न स्टेट है बिल्कुल इंडिया का Tamil Nadu. Next is which one of the following is not an adverse effect of irrigation. तो इरिगेशन का इसमें से कौन सा एडवर्स इफेक्ट नहीं है ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। ए ऑप्शन दिया गया irrigation changes causing cropping pattern, बिल्कुल सही है। सेकंड दिया गया water intensive crops are grown in dry areas, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट दिया गया सेलेनाइजेशन ऑफ सॉइल, ये भी सही है, ये भी एडवर्स इफेक्ट है इसका। इंक्रीजिंग क्रॉप यील्ड, ठीक है, तो ये एडवर्स इफेक्ट नहीं होगा, ये तो अच्छी चीज़ है कि क्रॉप यील्ड बढ़ती है अगर इरिगेशन अच्छा होगा तो, ठीक है। बाकी तीनों के तीनों क्या है, एडवर्स इफेक्ट है, कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी नहीं है। Next is question number 24। इसमें देखिए क्या दिया गया, which of the following social movement is not a resistance to multipurpose project. तो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट मतलब डैम से रिलेटेड कौन सा इसमें से ऐसा सोशल मूवमेंट नहीं है जो डैम से रिलेटेड हो, ठीक है। तो चिपको मूवमेंट अगर आप देखेंगे, चिपको मूवमेंट के बारे में आपको पता होगा, इसमें लोग जो थे वो पेड़ों से चिपक गए थे, और क्यों चिपक गए थे, जिससे पेड़ ना काटे जाएं, ठीक है। और एक मूवमेंट भी आपको याद रखना है, जो दूसरा मूवमेंट है वो है ऑप्शन नंबर बी, तो नवदन्या, ठीक है। तो इसमें नर्मदा बचाओ आंदोलन सिर्फ है और कौन सा नहीं है, बी एंड सी, ठीक है। B and C is the correct answer, that is option number D. Option number D क्या कह रहा है, बी एंड सी कह रहा है, बी एंड डी नहीं कह रहा है, ठीक है। तो ये दोनों जो मूवमेंट है that they are not related to dam construction. Next is question number 25, the major source of fresh water in India. तो इंडिया में अगर देखा जाए तो फ्रेश वाटर सोर्स क्या है मेनली आपको बताना है। रेनफॉल नहीं है, ग्राउंड वाटर ही है। आपको पता होगा भारत में ग्राउंड वाटर की वजह से ही हम लोग को बहुत ज़्यादा पानी मिलता है, एटमॉस्फेरिक वाटर भी नहीं है, ओशन वाटर भी नहीं है। Correct answer is ground water. Next is roof top rain water harvesting is a technique to recharge. अब देखिए roof top rain water harvesting जो है उससे क्या होता है, उससे कौन सी चीज़ रिचार्ज होती है, तो उससे ग्राउंड वाटर जो है वो रिचार्ज हो जाता है। How much of earth surface is covered with water. अब आपको बताना है अर्थ का कितना सरफेस है जो वाटर से कवर्ड है, तो अप्रॉक्सीमेटली 3/4 सरफेस है, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेटली कितना सरफेस है, 3/4, मतलब 75% of surface of earth is covered with water.
Next question, question number 28 है, Sardar Sarovar dam is situated on the river named. अब देखिए सरदार सरोवर डैम के बारे में आपको पता होगा, इसी पे ही अगर देखा जाए सबसे बड़ी स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में आपने सुना होगा, बनाई गई है। तो ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा दैट विल बी नर्मदा। कौन से स्टेट में है? गुजरात में है। Next is question number 29, underground tanks seen in Rajasthan to store rain water for drinking is called. तो इनको क्या कहते हैं? तो अभी हमने बात करी थी, इनको कहते हैं टेंकाज। नागार्जुन सागर डैम ये किस पे लोकेटेड है? तो थर्टी क्वेश्चन का अगर आंसर देखें तो कृष्णा रिवर पे लोकेटेड है Nagarjuna Sagar dam. Next is on on which of the following rivers is Koyna dam. अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट डैम है कोयना डैम। अब आपको बताया ना कोयना डैम किस पे लोकेटेड है, ठीक है, तो कोयना डैम लोकेटेड है, ये भी किस पे लोकेटेड है? कृष्णा पे। तो दो आपको डैम दिख गए कृष्णा पे, नागार्जुन सागर और Koyna. Next is what percent of total volume of world's water is estimate to exist in ocean. अब ओशन में आपको बताना है कितना वर्ल्ड का पानी लोकेटेड है, मतलब कितना पानी पूरे विश्व में जो पानी प्रेजेंट है उसमें से कितना पानी ऐसा है जो ओशन में प्रेजेंट है। तो ये अप्रॉक्सीमेटली है 97% या 96.5%, ठीक है, तो इसका आंसर 96.5 ही आप टिक लगाएंगे, ठीक है। Next is question number 33। इसमें देखिए 33 में देखिए क्या कहा गया, 32 का तो आंसर सी हो गया, 33 देख लेते हैं। In which of the following regions people build guls and kuls. तो गुल्स एंड कुल्स इरिगेशन के लिए कहाँ पर लोगों ने बनाया है ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है हमने देखा भी था, western Himalayas is the correct answer. What is the contribution of hydro electricity in total generation of electricity. अगर देखा जाए हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी टोटल कितनी है भारत में अगर देखी जाए, ठीक है, टोटल जो एनर्जी जनरेट होती है उसमें से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कितनी है, तो इसका जो आंसर है वो क्या है, इसका आंसर है अप्रॉक्सीमेटली 29%। बहुत बड़ा प्रपोर्शन है, ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 है, on which of the following river Mettur dam. Mettur dam के बारे में पूछा गया है, मेटूर डैम किस रिवर पर लोकेटेड है, तो कावेरी रिवर पर मेटूर डैम लोकेटेड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, river Kaveri is the correct answer. Question number 36 देखते हैं, इसमें कहा गया roof top rain water harvesting system in Rajasthan is known as. देखिए roof top rain water harvesting जो है उसको राजस्थान में क्या कहा जाता है, ये अभी हम लोग ने पिछले क्वेश्चन में देखा भी था, तो इसको हम लोग कह सकते हैं टेनकास, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं, इसके बाद 37 देखिए क्या कहा गया, which of the following structure are known as tankas. तो इसको टेंकास के बारे में पूछा गया है कि टंका क्या होता है। तो ए ऑप्शन देखिए इसमें कहा गया underground tankas for storing rain water from roof top for drinking purpose. तो देखिए आपको तीन बातें समझनी है, यही ऑप्शन इसका सही भी है। तो इसमें क्या होता है कि अंडरग्राउंड टैंक बनाए जाते हैं, यहाँ पर रेन वाटर स्टोर किया जाता है, और रेन वाटर कहाँ से आता है, रूफ टॉप से आता है, और किस चीज़ के लिए स्टोर किया जाता है, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए स्टोर किया जाता है। तो ये चारों की चारों बातें आपको याद रखनी है टैंका से रिलेटेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया which one of the following is not adverse effect of dam. तो एडवर्स इफेक्ट डैम का इसमें से कौन सा नहीं है? इंटर वाटर स्टेट डिस्प्यूट अगर देखें तो बिल्कुल इंटर वाटर स्टेट डिस्प्यूट होते हैं। Second, excessive sedimentation of reservoir ये भी होता है। थर्ड, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पॉपुलेशन ये भी होता है। एडवर्स मतलब ख़राब इफेक्ट, फ्लड कंट्रोल ये ख़राब इफेक्ट नहीं है, तो इसका डी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट is question number 39। इसमें कहा गया due to which of the following reasons are roof top rain water harvesting commonly practised in Rajasthan. तो राजस्थान में आप जानते हैं कि roof top rain water harvesting होती है, तो राजस्थान में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस क्यों करी जाती है, ये कारण आपसे पूछा गया है। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया to store water for irrigation गलत है, टू कीप हाउस कूल ये भी गलत है, टू स्टोर ड्रिंकिंग वाटर ये ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही है, जो भी टैंका के बारे में हम लोग ने पढ़ा था वही दिया गया है। Next is question number 40। Question 40 में कहा गया in which of the following areas guls and kuls use to channel water for agriculture. तो एग्रीकल्चर के लिए हमने देखा अभी गुल्स एंड कुल्स कहाँ यूज़ करते किए जाते हैं, तो ये यूज़ किए जाते हैं वेस्टर्न हिमालयाज़ में। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट होगा। Next is drip water irrigation is a means of dash conservation. तो वाटर कंजर्वेशन के लिए हम लोग ड्रिप इरिगेशन सिस्टम भी यूज़ करते हैं। ड्रॉप बाय ड्रॉप वाटर गिरता है, प्लांट के रूट्स में गिरता है, जिसकी वजह से जो वाटर होता है वो कम से कम प्लांट में लगता है और प्लांट आसानी से ग्रो भी कर जाता है। Next is different social groups do not have dash access to water. देखिए अलग अलग सोशल ग्रुप्स को इक्वल एक्सेस नहीं है वाटर का, ये आपको पता होगा, तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। तो they have, they don't have equal access to water. Next is question number 43 में कहा गया multipurpose project dams were launched in India after. तो जैसे ही हम लोग को आज़ादी मिली उसके बाद क्या हुआ था, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट मतलब डैम्स को लॉन्च कर दिया गया था, जवाहरलाल नेहरू जी ने इसको लॉन्च कर दिया गया था भारत में, ठीक है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। Next is why is the water scarcity mainly cause. तो वाटर स्कैर्सिटी का जो मेन कारण है वो क्या है? पहला दिया गया है वाटर पॉल्यूशन, पॉल्यूशन मतलब होता है वाटर का ख़राब होना। नेक्स्ट दिया गया है excessive use and unequal access to water, यही आंसर जो है इसका सही है। बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हम लोग यूज़ करते हैं, मिसयूज़ करते हैं और अनइक्वल एक्सेस भी है वाटर का, ठीक है। वाटर मैनेजमेंट भी गलत है, utility use using for utility ये भी गलत है। इसमें मेन जो देखेंगे वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, इसमें देखिए इसमें क्या कहा गया, according to hydrological cycle how can fresh water be obtain. तो फ्रेश वाटर ऑब्टेन करने का सबसे अच्छा सबसे आसान तरीका क्या होता है, तो ये होता है ग्राउंड वाटर, ठीक है। तो फ्रेश वाटर ऑब्टेन करने का जो सबसे ईजी मेथड है, या ये कहें कि सबसे मतलब सबसे अच्छे से जो फ्रेश वाटर मिलेगा हम लोग को, स्नो से नहीं मिलेगा, ड्रेनेज से नहीं मिलेगा, रेन वाटर से नहीं मिलेगा, किससे मिलेगा, ग्राउंड वाटर से मिलेगा। तो फिफ्टी फोर्टी फिफ्थ का जो आंसर है that is option number C.
क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, even when water is available in many cities in abundance, ठीक है, तो वाटर आपको पता है कि कई सिटीज़ में बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है, why is there water scarcity, लेकिन फिर भी सिटीज़ में वाटर की स्कैर्सिटी है। अब आपसे पूछा गया है ऐसा क्यों, ठीक है। अब देखिए पहला गया यूजिंग टू यूटिलिटी गलत है, दूसरा अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर, यही ऑप्शन जो है वो सही है। वाटर प्रेजेंट तो है सिटी में, लेकिन कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे वाटर बहुत कम है, कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर वाटर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो इसको हम लोग कहते हैं अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर, ठीक है। Next is question number 47, who is the largest consumer of water, सबसे ज़्यादा वाटर कौन कंज्यूम करता है? ए ऑप्शन सिटी ड्वेलर्स। देखिए बहुत सिंपल सी चीज़ है, सबसे ज़्यादा वाटर वो कंज्यूम करेगा जिसको एग्रीकल्चर करना है, जिसको खेती करनी है, तो हम लोग इरिगेशनल पर्पज़ में हम लोग इसको सबसे ज़्यादा कहेंगे कि लार्जेस्ट कंज्यूमर होता है, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। How can we revolutionise agriculture, तो एग्रीकल्चर को रिवोल्यूशनलाइज कैसे किया जा सकता है, उसको एक रिवोल्यूशन में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है बाय बिल्डिंग डैम्स, गलत है, बाय रिलीजिंग मोर वाटर गलत है, by making rain water reserves गलत है। इसमें देखा जाए तो through developing drought resistant crops, ठीक है, ड्रॉट रेजिस्टेंट क्रॉप्स अगर डेवलप कर दिए जाएँ और साथ ही साथ ड्राई वाटर फार्मिंग अगर टेक्निक्स ऐसी डेवलप कर दी जाए इसमें वाटर कम से कम यूज़ हो, ठीक है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एग्रीकल्चर को एक रिवोल्यूशन में कन्वर्ट कर सकते हैं। एग्रीकल्चर बहुत अच्छे से तब करी जा सकती है और वाटर का भी इस्तेमाल कम से कम हो जाएगा। फोर्टी नाइन्थ में देखिए क्या कहा गया, most farmers owns well and tube wells and their farms for irrigation to increase their production, what adverse effect can this have. तो क्या कौन सा एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि आपको पता होगा बहुत ऐसे फार्मर्स होते हैं जो बहुत अमीर होते हैं, वो क्या कर सकते हैं, मतलब वो नाम के बस फार्मर्स हैं लेकिन होते वो बहुत अमीर हैं, वो अपने फार्म में इरिगेशन के लिए बहुत सारे पंप्स, बहुत सारे ट्यूबवेल्स भी खुदवा लेते हैं। तो होता क्या है, इससे होगा ये कि ग्राउंड वाटर का जो लेवल होगा वो बहुत ज़्यादा गिर जाएगा, जिससे वाटर की अवेलेबिलिटी धीरे धीरे करके बहुत ही कम हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या है, option number A is correct. हम लोग आगे नहीं बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 देखते हैं। Post independence India witnessed intensive. अब क्या पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया के बाद इंडिया में क्या हुआ ये आपको बताना है। तो इंटेंसिव इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ और अर्बनाइजेशन हुआ। तो आपको पता है बहुत तेज़ी से इंडस्ट्रीज़ बढ़ी, बहुत तेज़ी से लोग अर्बन कल्चर की तरफ बढ़े, अर्बनाइजेशन बढ़ा, ठीक है, शहरीकरण बढ़ा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Next question, question number 51 देखिए, how did the increasing number of industries affect the water condition. अब देखिए इंडस्ट्रीज जब बहुत ज़्यादा बढ़ेंगी तो आपको पता है इंडस्ट्रीज़ क्या करती हैं, मेनली वाटर को पॉल्यूट करती है, उसमें से जो चीज़ें निकलती हैं वाटर को पॉल्यूट करती हैं। अब होगा क्या, जो फ्रेश वाटर होगा वो धीरे धीरे करके ख़त्म होता जाएगा और फ्रेश वाटर पे प्रेशर पड़ेगा। तो हम लोग सिर्फ ये कह सकते हैं कि pressure on existing fresh water, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ में बहुत ज़्यादा फ्रेश वाटर की भी ज़रूरत पड़ती है, तो वो वहाँ से फ्रेश वाटर ले लेंगे और फ्रेश वाटर हम लोग के लिए जो मेन नॉर्मल पीपल हैं उनके लिए कम हो जाएगा, तो प्रेशर पड़ेगा फ्रेश वाटर पे।
Next is question number 52। इसमें कहा गया in India hydro electric power contributes approximately dash percent of electricity produce. तो कितना परसेंट इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस होती है वो इंडिया में हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी से प्रोड्यूस होती है, आपको बताना है। तो अप्रॉक्सीमेटली 22% है। पिछला जो हम लोग ने 29% दिया था तो वर्ल्ड का था, इंडिया में जो दिया गया है वो 22% है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 53 है। इसमें कहा गया which factors have aggravated the water and energy problems in India. तो वाटर और एनर्जी की जो प्रॉब्लम्स हुई इंडिया में वो किसकी वजह से हुई है? तो multiplying urban centres, B option is dam, C option is afforestation, D option is agriculture. तो 53 का जो सही आंसर होगा that will be option number A. तो आपको पता है बहुत ज़्यादा अर्बन सेंटर्स बढ़ रहे हैं, अर्बनाइजेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसकी वजह से वाटर की स्कैरसिटी हो रही है और साथ ही साथ एनर्जी भी कहीं ना कहीं कम होती चली आ रही है। एनर्जी का प्रोडक्शन तो वो नहीं बढ़ पा रहा, लेकिन, अ, बहुत ज़्यादा कंजम्पशन बढ़ रहा है, जिसकी वजह से ये कह सकते हैं कि एनर्जी कहीं ना कहीं कम हो रही है भारत में। Next is question 54, how are the most of housing societies और colonies in cities resourcing their water needs. तो कैसे लोग वाटर नीड्स को रिसोर्स करते हैं? ठीक है, फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन में ये चीज़ पूछी गई है मेनली आपसे। तो इसका जो आंसर है वो क्या है, ऑप्शन नंबर बी है, own ground water pumping device. ये लोग क्या करते हैं, अपनी ग्राउंड वाटर पंपिंग डिवाइस लगा लेते हैं और उससे पूरा पूरा पानी खींच लेते हैं। ठीक है, next is question number 55, even if there is ample of water in certain there is hazardous water pollution, what are the causes. देखिए वाटर पोल्यूशन के बारे में पूछा गया है कि बहुत ज़्यादा वाटर प्रेजेंट तो है लेकिन वाटर का पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, ऐसा पूछा गया है क्यों है। ठीक है, तो इसमें अगर आप देखें तो इसमें है डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल वेस्ट है, क्योंकि आपको पता है जो डोमेस्टिक वेस्ट होता है, जो इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है, सीधे सीधे डंप कर दिया जाता है कहाँ, वाटर बॉडीज़ में, जिससे वाटर बॉडीज़ का जो पानी होता है वो वेस्ट हो जाता है, वो ये कह सकते हैं पॉल्यूट हो जाता है। तो ये इसका सही आंसर होगा। 56 में देखिए, what are the causes for Indian rivers to become toxic. अब इंडियन रिवर्स क्यों टॉक्सिक हो रही है, क्यों जहरीली हो रही है, पूछा गया है। तो बहुत सिंपल सा इसका रीज़न है इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंडस्ट्रीज से वेस्ट निकलता है और वेस्ट को सीधे सीधे वाटर बॉडीज़ में डंप कर दिया जाता है, जिससे जो रिवर, अ, में जो वाटर होता है, या कह सकते हैं वाटर बॉडीज़ में जो पानी प्रेजेंट होता है वो टॉक्सिक हो जाता है। Next is question 57, what are the important things to do to prevent degradation of our natural ecosystem. Natural ecosystem जो हमारा है वो डिग्रेड हो रहा है, तो उसको डिग्रेड होने के लिए क्या प्रिवेंटिव मेजर्स हो सकते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया है। तो प्रिवेंटिव मेजर्स के बारे में पूछा गया है। तो इसमें देखिए अर्बनाइजेशन गलत है, इंडस्ट्रियलाइजेशन भी गलत है, मॉडर्न एग्रीकल्चर कहीं ना कहीं सही है, लेकिन अगर इसमें थर्ड ऑप्शन देखा जाए, conserve and manage our water resources, water resource को हम लोग क्या करें, कंजर्व करें, मैनेज करें और हेल्थ हजार्ड से हम लोग उसको बचाएँ। ठीक है, हम लोग अपने को क्या करें, जो हेल्थ हजार्ड्स हैं उसको उससे बचाएँ। तो इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, नेचुरल इकोसिस्टम में डिग्रेडेशन को प्रिवेंट कर सकते हैं। मतलब हमारा जो नेचुरल इकोसिस्टम है उसको हम लोग डिग्रेड होने से बचा सकते हैं। कब? जब हम लोग वाटर का कंजर्वेशन स्टार्ट करेंगे। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही हो जाएगा।
Next is question number 58। इसमें देखिए क्या कहा गया, what will impoverish this water resource and cause an ecological crisis that may have profound impact on our lives. ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो इसमें देखिए, इसमें भी क्वेश्चन कहीं ना कहीं पिछले क्वेश्चन से ही मैच कर रहा है। ठीक है, कि वाटर जो रिसोर्स है, ठीक है, उसको इकोलॉजिकल क्राइसिस से, ठीक है, कैसे बचाया जाए, मतलब what will impoverish this water resource and cause an ecological crisis that may have a profound impact on our lives. ठीक है, तो हमारे लाइफ पे जो प्रोफाउंड बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है वो क्यों पड़ रहा है, इसका आपको बताना है, रीज़न क्या है। क्योंकि धीरे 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 क्या है, वाटर का नीड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, हम लोग मिसमैनेज हो चुके हैं वाटर के लिए, ओवर एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं, ये इसका कारण है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन 59 देखिए, what is barrier across flowing water that obstructs direct और retards the flow often creating a reservoir, lake और इम्पाउंडमेंट। ठीक है, तो आपको बताना उस बैरियर को क्या कहते हैं। ठीक है, फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन में बैरियर के बारे में पूछा गया, तो बैरियर को कहते हैं डैम। ठीक है, तो डैम कहते हैं जिससे पानी क्या किया जाता है, रोका जाता है, और फिर या हो सकता है पानी को दूसरी जगह ट्रांसफ़र किया जाए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाए, तो दैट इज़ कॉल्ड डैम। 60 देखिए, what is the purpose of building dams. तो डैम को बिल्ड करने का पर्पस क्या होता है, embankment, flood control, water animal conservation, storage. तो बहुत सिंपल सी चीज़ है। सिक्सटी क्वेश्चन का जो अगर आप आंसर देखें तो मेन जो इसका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, एक मिनट रुकिएगा जरा। ठीक, 61 क्वेश्चन पे आते हैं। 61 क्वेश्चन देखते हैं, which among the following is a multipurpose project dam which is use for conservation of water with flood control. तो फ्लड कंट्रोल के साथ साथ जो वाटर कंजर्वेशन है उसके लिए भी यूज़ हो रहा है, ऐसा कौन सा मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है, तो हीराकुड प्रोजेक्ट है। तो इसमें से हीराकुड प्रोजेक्ट ऐसा प्रोजेक्ट है। Next is question 62, Jawaharlal Nehru proclaimed the dams as to be the. तो जवाहरलाल नेहरू ने डैम को क्या कहा है, डैम ने डैम को कहा है जवाहरलाल नेहरू ने क्या, ये आपको बताना है। तो इन्होंने कहा है कि they are the temples of modern India. तो 62 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो डैम क्या है, डैम्स मंदिर हैं मॉडर्न इंडिया के, ये ऐसा जवाहरलाल नेहरू ने कहा है। Next is why did Jawaharlal Nehru call dams as temples of modern India, ऐसा क्यों कहा है भी पूछा गया। ठीक है, तो सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन में अगर देखें तो आपको पता है एग्रीकल्चर डेवलप होएगा, विलेज इकॉनमी डेवलप होगी, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, ग्रोथ अर्बन इकॉनमी इंप्रूव होगी, हम अमीर हो जाएंगे और साथ ही साथ जो इंडिया है वो डेवलप्ड हो जाएगा, ऐसा लगता था उनको। इसलिए उन्होंने कहा कि जो डैम्स हैं they are temples of modern India. तो सी ऑप्शन इसमें सही है। Next is why have multipurpose project and large dams have come under great scrutiny and opposition recently. अब आपको पता है अगर कोई चीज़ अच्छी होती है तो कहीं कहीं ना कहीं कोई चीज़ कुछ उसके अंदर निगेटिव चीज़ें भी होती हैं। अब आपको बताना है इसमें कौन सी ऐसी निगेटिव चीज़ें हैं जो डैम्स में वो इसको अफेक्ट करती हैं। तो first option is positioning of dam is technically not correct, या इसे कह सकते हैं कि जो डैम्स हैं वो सही जगह पे नहीं बनाए जाते, ये पहला हो सकता है, ऐसा तो नहीं है।
Next is regulating and damming of rivers affect their natural flow causing poor sedimentation at the bottom of reservoir. ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है, ये एक नेगेटिव चीज़ है कि नेचुरल फ्लो को अगर आप ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत दिक्कत हो जाएगी और साथ ही साथ सेडिमेंटेशन हो जाता है रिजर्वायर के बॉटम में। चांसेस ऑफ फ्लड गलत है और नॉट स्ट्रॉन्ग इनफ ये भी गलत है, तो इसका मेन जो आंसर होगा that will be option number B, ठीक है, इसी वजह से इतना ज़्यादा ये अपोज किया जा रहा है। Next is question 65, multipurpose projects and large dams have also been the cause of many new environmental movements such as. अब जो इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स हुए हैं डैम्स की वजह से, उनमें से कौन सा यहाँ पे इंपॉर्टेंट मूवमेंट दिया गया है? तो नर्मदा बचाओ आंदोलन एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट है, that is option number A. Question number 66 देखते हैं, who are benefited from multipurpose project. तो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट से कौन बेनिफिट, किसको बेनिफिट मिलता है? तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, जो लार्ज फार्मर्स हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, लैंड ओनर्स हैं, उनको मेनली क्या होता है, बेनिफिट होता है डैम से, ठीक है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन 67, नर्मदा बचाओ आंदोलन और save Narmada movement originally focused on. तो ये अगर देखा जाए किस चीज़ पे फोकस करते हैं, ये जो आंदोलन दिया गया है नर्मदा बचाओ आंदोलन है, ठीक है, तो ये इसका मेन फोकस क्या है? Environmental issues related to trees. Which is the largest water resource project of India covering 4 states. तो देखिए 4 स्टेट को कौन कवर कर रहा है, ऐसा कौन सा डैम है, ठीक है, ऐसा कौन सा ये कह सकते हैं वाटर रिसोर्स प्रोजेक्ट है जो 4 स्टेट को कवर कर रहा है, तो वो है कौन सा? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर सही है that is option number D, that is Sardar Sarovar dam, ठीक है। Next is question number 9, question number 69, इसमें देख लेते हैं which state the largest water resource project of India covers. तो कौन कौन से स्टेट को कवर करता है सरदार सरोवर डैम, ये आपसे मेनली पूछा गया है क्वेश्चन में। तो इसमें अगर देखें महाराष्ट्र को कवर करेगा, मध्य प्रदेश को कवर करेगा, गुजरात को और राजस्थान को, तो इन 4 स्टेट को कवर करता है Sardar Sarovar dam. Next is question number 70, irrigation has also changed the cropping pattern of many regions with farmer shifting to water intensive and commercial crops. This has great ecological consequences for water for the soil. What is it? Ecological consequence क्या हुए हैं ये आपको बताना है इससे, ठीक है। तो इसमें अगर देखें सेलानाइजेशन ऑफ सॉइल, जो सॉइल होता है वो धीरे धीरे करके सेलाइन हो जाता है, नमकीन हो जाता है, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। तो ये ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। 71 देखिए, what reaction did the farmer at Sabarmati basin have. तो साबरमती बेसिन पे जो फार्मर का रिएक्शन था वो आपको बताना है कैसा था, क्या था। तो इसमें अगर देखें farmers were agitated and almost caused a riot over the higher priority given to water supply in urban areas. अब यहाँ पे क्या किया जा रहा था, अर्बन एरियाज पे ज़्यादा पानी दिया जा रहा था, जो रूरल एरियाज थे वहाँ पर कम पानी दिया जा रहा था, ठीक है। तो इसकी वजह से जो फार्मर्स थे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। तो इसमें अगर देखा जाए ऑप्शन नंबर बी इसमें सही है। Next is question number 72, in in the hill and mountainous regions people build diversion channels like. तो पीपल जो, जो लोग होते हैं वो डाइवर्जन चैनल्स बनाते हैं। किसकी तरह होते हैं डाइवर्जन चैनल्स, मतलब क्या कहते हैं इनको, तो इनको कहते हैं गुल्स और कुल्स। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी है।
Next is what were the traditional practice in flood plains of Bengal for irrigation. तो फ्लड प्लेन जो बंगाल के होते हैं वहाँ पे जो इरिगेशन होता था उसकी ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस जो होती थी, मतलब, अ, पुरानी प्रैक्टिसेस जो होती थी वो कैसी होती थी, तो इनंडेशन चैनल्स क्रिएट किए जाते थे। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है। Next is question number 74, in the semi arid and arid regions of Rajasthan particularly Bikaner, Phalodi and Barmer were the where the drinking water stored. तो ड्रिंकिंग वाटर कहाँ स्टोर होता था ये आपको बताना है। तो देखिए एक ही क्वेश्चन है, चार तरीके से उसको बस पूछा जाता है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ठीक है, तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, अभी हमने कई बार आपको बताया, इसका आंसर हो जाएगा अंडरग्राउंड टैंक्स और टैंका। सो सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन का जो आंसर है that is option number B. Next question, question number 75 देखते हैं। In which of the in in which other places roof top rain water harvesting common other than Rajasthan. तो राजस्थान को के अलावा कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ पर roof top rain water harvesting common है, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो शिलोंग जो है, मेघालय जो है, यहाँ पर भी roof top rain water harvesting बहुत ज़्यादा होती है। Next is question number 76। इसमें देखिए क्या कहा गया है 76 में, in spite of the fact that today plenty of water is available due to perennial Indira Gandhi canal in Rajasthan, why do many homes still prefer tanka system. तो टैंका सिस्टम बहुत सारे लोग आज भी प्रेफर करते हैं, हालांकि यहाँ पर इंदिरा गांधी कैनाल बन चुका है राजस्थान में, ऐसा क्यों है ये आपको बताना है। Next is question number 77। इसमें कहा गया which state is the first state to make roof water rain water harvesting compulsory. तो अभी हमने देखा था तमिलनाडु इसका सही आंसर था, तो सेवेंटी सेवन्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा D option. Next is question number 78, in which state 200 year old system by using bamboo pipe still prevalent. तो बैम्बू पाइप्स की वजह से या बैम्बू से हम लोग जो पाइप बनाते हैं और उससे इरिगेशन करते हैं, ठीक है, तो ये सिस्टम आज भी कहाँ पर प्रिवेलेंट है ये आपको बताना है, किस स्टेट में प्रिवेलेंट है, सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन में ये आपको बताना है। तो ये है मेघालय में, ठीक है। Next is question number 79। इसमें कहा गया है in which place in Karnataka the people have installed in their household roof water rain water harvesting system to meet their water needs. तो कहाँ पर लोगों ने, अ, roof water rain water harvesting system को लगाया है कर्नाटक में, ये आपको बताना है। तो सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन में अगर देखें तो ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। Next is question number 80, in Rajasthan what is the, what is rain water referred to as. तो राजस्थान में जो रेन वाटर है उसको क्या कहते हैं ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो रेन वाटर को कहते हैं पलार पानी, ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें सही है। How is roof water, how is roof water rain water harvesting filtered. तो कैसे इसका फिल्ट्रेशन होता है ये आपको बताना है। फिल्ट्रेशन होता है यूजिंग सैंड एंड ब्रिक्स, तो आपको पता होगा सैंड और ब्रिक्स से इसका फिल्ट्रेशन आसानी से हो जाता है, ठीक है।
Next is question number 82। इसमें कहा है which of the following is a season for water scarcity in a region with sufficient water to meet requirement of the people. ठीक है, तो रीज़न क्या है, रीज़न क्या है वाटर स्कैरसिटी का, ये आपको बताना है। जहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी तो है लेकिन वो फिर भी लोगों की नीड को फुलफिल नहीं कर पा रहा है, तो इसका कारण क्या हो सकता है ये आपको बताना है। तो पोल्यूशन इसका मेन कारण है। ठीक है, ये वाटर पोल्यूट हो जाएगा तो फिर जो पोल्यूटेड वाटर है उससे तो कोई काम किया नहीं जाएगा, तो हम लोग क्या करते हैं, नया कुछ पानी खरीद खरीद के लेके आना, मतलब कोई भी उसकी व्यवस्था फिर करी जाती है। तो इसका जो मेन कारण है वो है वाटर पोल्यूशन। ठीक है, next is question number 83, which of the following problem arises due to water pollution. तो वाटर पोल्यूशन से कौन सी प्रॉब्लम होगी? Sedimentation of water bodies, water borne diseases, discharge of industrial water, spanning और स्पॉनिंग ऑफ एक्वाटिक लाइफ। तो देखिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स इसमें होंगी, लेकिन मेन जो प्रॉब्लम है वो है water borne diseases. Next is question number 84, इसमें कहा गया which of the following data shows percentage of global precipitation that received by India. तो जो ग्लोबल प्रेसिपिटेशन है भारत कितना रिसीव करता है ये आपको बताना है। तो एट्टी फोर्थ में अगर देखें तो 4% is the correct answer. Question is which of the following areas would you immediately associate with water scarcity. Water scarcity सबसे ज़्यादा कहाँ पे है ये आपको बताना है। तो इसमें अगर देखा जाए डेजर्ट्स ऑफ राजस्थान, नाम से ही पता चल रहा है डेजर्ट्स हैं, तो यहाँ पर वाटर स्कैर्सिटी होना स्वाभाविक सी बात है। ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86 में कहा गया which of the following is one of the largest artificial lakes of ancient India build in eleventh century. तो इलेवेंथ सेंचुरी में जो आर्टिफिशियल लेक बनी है, ठीक है, और one of the largest artificial lake है भारत की, इसका नाम आपको बताना है, इसका नाम क्या है। तो इसका नाम है भोपाल लेक। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। तो C is the correct answer of question number 86। 87 देखते हैं which of the following hydraulic structures is build in river basin. तो रिवर बेसिन पे कौन सा स्ट्रक्चर बनता है? तो बहुत सिंपल सी बात है, बी जो है डैम्स, डैम्स कहाँ बनते हैं? रिवर बेसिन पे ही तो बनते हैं, तो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। Which of the following hydraulic structure not a feature of ancient times. तो एंशिएंट टाइम में क्या नहीं बनता था? ठीक है, एंशिएंट टाइम में कौन सी चीज़ ऐसी थी जो नहीं बनती थी? तो dams build of stone rubble होते थे, रिजर्वायर और लेक्स होते थे, एम्बैंकमेंट्स होते थे, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट नहीं बनते थे। ठीक है, तो ए ऑप्शन जो है that is correct. Which of the following structure was constructed by Iltutmish. अब देखिए इल्तुतमिश के बारे में पूछा गया, इल्तुतमिश ने कौन सी चीज़ कंस्ट्रक्ट करी थी, कौन सा स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट किया था? श्री फोर्ट एरिया के पास। ठीक है, वाटर सप्लाई करने, श्री फोर्ट एरिया के पास नहीं, वाटर सप्लाई करना था श्री फोर्ट एरिया को। ठीक है, सीरी फोर्ट एरिया को। तो क्या इन्होंने डेवलप किया था, क्या क्रिएट किया था, ये आपको बताना है। तो एट्टी नाइन्थ क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी सही है, that is tank in Hauz Khas. तो हौज खास में जो टैंक है वो बिल्ड किया गया था। तो एट्टी नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर 90 में देखिए क्या कहा गया, in which of the following areas can you find one of the oldest water old oldest water harvesting systems of India. तो वाटर हार्वेस्टिंग का जो ओल्डेस्ट सिस्टम है भारत का वो कहाँ पर है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका ए ऑप्शन जो है वो सही है। Next is question number 91 देखते हैं, इसमें क्या है, which of the following state government have raise the Krishna Godavari dispute. तो कृष्णा गोदावरी डिस्प्यूट किन दो स्टेट गवर्नमेंट के बीच में चलता है ये आपको बताना है। तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के बीच में चलता है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। Next is question number 92, on which of the following rivers are Tilaiya, Panchet, Maithon, Konar, Bokaro dams are located. तो ये जो डैम्स दिए गए हैं चार पाँच, ये किस पे लोकेटेड है, कौन से रिवर पे लोकेटेड है ये आपको बताना है। तो ये लोकेटेड है दामोदर रिवर पे, ठीक है, Damodar is the correct answer, ठीक है। Next is question number 93, which of the following environmental damages are not included due to multipurpose projects. तो मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट से कौन सा इन्वायरमेंटल डैमेज नहीं होता ये आपको बताना है, ठीक है। तो अगर इसमें देखा जाए water borne disease and pest, यही बस एक गलत है, ये नहीं होगा क्योंकि ये ना ही कोई डैमेज है इन्वायरमेंटल, ठीक है, ना ही ये होता भी है कभी, तो ये गलत होगा। पॉल्यूशन होगा, अर्थक्वेक्स आ सकते हैं, वॉल्केनिक एक्टिविटी हो सकती है, ठीक है, तो ए ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। अब हालांकि देखा जाए तो वॉल्केनिक एक्टिविटी के भी चांसेस बहुत कम होते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी हम लोग जो सबसे सही ऑप्शन लगाएंगे वो ऑप्शन नंबर ए ही होगा। क्वेश्चन नंबर 94 में दिया गया, which of the following river projects और group of river projects provide hydro electricity to industries of Maharashtra. तो महाराष्ट्र में जो इंडस्ट्रीज़ हैं उसको कौन सा रिवर प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करता है ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो इस, इसमें देखा जाए कोयना प्रोजेक्ट जो है, कोयना प्रोजेक्ट हो गया, प्रवरा प्रोजेक्ट हो गया, यही इसका आंसर सही होगा क्योंकि बाकी तो महाराष्ट्र में है ही नहीं, ठीक है। Next is question number 95, due to which of the following reasons, due to which of the following reasons are roof water rain water harvesting commonly practised या पर्टिकुलरली इन राजस्थान। तो roof water rain water harvesting Rajasthan में क्यों है ये आपको बताना है। तो स्टोर ड्रिंकिंग वाटर, यही आंसर इसका सही हो जाएगा। तो 95 का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कई सारे क्वेश्चन अभी हमने इससे रिलेटेड देखे हैं। 96 देखिए इसमें क्या कहा गया, which of the following dams are part of Chambal project. Chambal project के पार्ट बताने, चंबल प्रोजेक्ट से रिलेटेड कौन कौन से डैम्स हैं ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 96 में। तो 96 में अगर देखें तो इसमें जो सही आंसर है वो कौन सा है, वो ऑप्शन नंबर सी है, that is Rana Pratap Sagar and Gandhi Sagar, ठीक है। तो 96 का जो आंसर है that is option number C, Rana Pratap Sagar and Gandhi Sagar. ये मेनली चंबल रिवर पे ही लोकेटेड है।
अगला देखते हैं, तो इसका आंसर तो ऑप्शन नंबर सी हो गया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है 97, which of the following is not a method of water harvesting used in Rajasthan. अब राजस्थान में कौन सा वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम यूज़ नहीं किया जाता ये आपको बताना है। नाइन्टी सेवन्थ क्वेश्चन में जो गुल्स है वही आंसर इसका सही है, तो गुल्स इसमें नहीं है, बाकी जो हाथ्स होता है, खादिन्स होता है, टैंकास भी होता है, गुल्स नहीं होता, ठीक है। Next is question number 98, which of the following river Tehri dam is constructed. तो टेहरी डैम किस पे कंस्ट्रक्टेड है, तो बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। तो 98 का जो ऑप्शन हो जाएगा that will be option number A, Bhagirathi, ठीक है। Next is Salal dam is build on which river. अब आपको बताना है सलाल डैम किस रिवर पर लोकेटेड है या किस रिवर पर बनाया गया है। तो इस ये जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है और ये कहाँ पर है, ये है चिनाब रिवर पे, ठीक है, Salal dam. Next is ocean contains dash percent dash percentage of water. तो अभी हमने देखा था, हंड्रेड क्वेश्चन है ये, ऑप्शन नंबर सी इसका सही है, अभी हम लोग ने देखा भी था एक क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन 101 है, 101 क्वेश्चन है, water is renewable resource because of water renewable क्यों है? रिन्यूएबल मतलब होता है जो आसानी से रिन्यू हो सके, ठीक है, फिर क्रिएट किया जा सके, उसके रिन्यूएबल रिसोर्स कहते हैं। रिन्यू इसलिए है क्योंकि हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, जो वाटर साइकिल चलती है उससे क्या हो जाता है, ये रिचार्ज जाता है, रिन्यू हो जाता है, ठीक है। Next is question number 102। 102 में देखिए नागार्जुन सागर डैम किस पे बिल्ट है ये आपको बताना है। तो अभी हम लोग ने ऐसा क्वेश्चन देखा भी था, कृष्णा रिवर पे है ये, ठीक है, कृष्णा रिवर पे दो हम लोग ने डैम देखे थे। Next is question number 103, इसमें देखिए which of the following contributes approximately 22% of total electricity produced in India today. तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है, तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का कितना परसेंट, अ, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है टोटल की, तो 22% इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी से। Next is question number 104, the release of water from dams during heavy rains aggravated the flood situation in Maharashtra and Gujarat. तो महाराष्ट्र और गुजरात में डैम की वजह से फ्लड आया था, किस ईयर में आया था ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है that is option number D, 2006। Next 105 देखिए, इसमें कहा गया how did the multipurpose project affect the local people, कैसे लोकल पीपल को इफेक्ट करेगा, 105 क्वेश्चन में पूछा गया है। तो लार्ज स्केल डिस्प्लेसमेंट हो जाता है जहाँ पर डैम बनता है, क्योंकि वहाँ पर फ्लड आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं होती हैं, तो इसीलिए लोगों को हटा दिया जाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो सही होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग डिस्प्लेस कर दिए जाते हैं उनकी पुरानी जगह से, तो A option is correct. Question number 106 देखिए, what is the rank of India in world's countries in terms of water availability per person per annum. तो एनम का मतलब होता है पर ईयर, ठीक है, तो पर person per year water availability जो है उसमें भारत की जो रैंक है वो क्या है, तो ये रैंक है 133, कितनी पुअर रैंक है, ठीक है। तो 106 का जो आंसर है that is option number D. Next is question number 107, ironically the dams were constructed to control floods have triggered floods.
Which of the following reason is responsible for it, कौन सा रीज़न ऐसा है जो रिस्पॉन्सिबल है फ्लड्स के लिए? आपको पता होगा डैम क्यों बनाए गए थे, डैम इसलिए बनाए गए थे कि फ्लड नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी फ्लड आने लग गया, ऐसा क्यों हो रहा है? तो वाटर जो सेडिमेंटेशन हो रहा है रिजर्वायर में, देखिए रिजर्वायर में सेडिमेंटेशन होता है तो जो वाटर का लेवल होता है धीरे धीरे करके बढ़ जाता है। वाटर का लेवल बढ़ जाएगा तो क्या होगा, वाटर बाहर आ जाएगा और उससे फ्लड हो जाएंगे। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। Next is question number 108, Hauz Khas tank was built in which of the following state. ठीक है, स्टेट हालांकि वो नहीं है, हौज़ खास आपको पता होगा दिल्ली में एक जगह है, तो इसका आंसर दिल्ली हो जाएगा, यूनियन टेरिटरी है वो। 109 में कहा गया which among the following is not a dam on structure and material used, based on structure and material used. ठीक है, which of the following is not the dam based on structure and material used, तो इसको कौन सा डैम कहेंगे? तो 109 का जो आंसर है that is option number B, large dams. ठीक है, next is question number 110, the water covered surface of earth is. तो water covered surface of earth is, तो अर्थ पे जो वाटर है वो कितना है, ठीक है, पूरे अर्थ सरफेस पे जो वाटर है वो कितना परसेंट है या कितना पार्ट है ये आपको बताना है। तो 110 का जो आंसर हो जाएगा that will be option number B, 75%। ठीक है, 75% वाटर है, 3/4 भी आप इसको कह सकते हैं। Next is the earth is occupied mostly with water yet fresh water resource are only. Fresh water आपको बताना है कितना है, तो फ्रेश वाटर बहुत ही कम है, ये आपको पता होगा अप्रॉक्सीमेटली 97% जो है वो ओशन वाटर 97.5, तो 2.5% क्या है, फ्रेश वाटर है। ठीक है, इसमें भी कई सारा पानी ऐसा है जो, अ, पोलर आइस कैप्स के फॉर्म में भरा हुआ है। ठीक है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग नहीं ले सकते। ठीक है, नेक्स्ट इज 112, इसमें कहा गया the primary source of water of, of these is, तो प्राइमरी सोर्स वाटर का क्या होता है ये आपको बताना है। तो 112 में देखें तो भारत में अगर देखा जाए तो ग्राउंड वाटर है, यहाँ पर मेनली क्या है, rain is the correct answer. ठीक है, वाटर का जो मेन सोर्स होता है, प्राइमरी सोर्स होता है, वो क्या होता है, रेन होता है। We need more and more dash for growing food, तो बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है वाटर को ग्रो करने के लिए, मिनरल्स की तो पड़ती है, लेकिन यहाँ पर मेन आंसर क्या है, वाटर है। In which of the following states Palar pani is considered the purest form of natural water, तो पलार पानी जो है purest form of natural water बोला जाता है, किस स्टेट में बोला जाता है, तो राजस्थान में बोला जाता है। अभी हमने ऐसा एक क्वेश्चन देखा भी था। Next is on which of the following issues did Narmada Bachao Andolan first focus, तो नर्मदा बचाओ आंदोलन पहले जो फोकस करती है, मेन जो फोकस उनका रहता है वो किस पे होता है, environmental, uh, issues related to submergence of trees under the dam water. ठीक है, जो डैम वाटर में जो ट्रीज़, uh, मतलब डैम, डैम वाटर की वजह से जो ट्रीज़ दब जाते हैं उनसे रिलेटेड होता है। तो अभी पिछले में हम लोग ने देखा भी था जहाँ पे हम लोग ने डैम की जगह ट्रीज़ की जगह डैम कर दिया था, तो वो ट्रीज़ भी सही है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो मेन जो रीज़न है इसको आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं, environmental issues related to submergence of trees under the dam water. ठीक है, तो ये इनका मेन फोकस रहता है, ये आप याद रखिएगा, क्योंकि आपको पता होगा डैम वाटर में से जब पानी गिरेगा बाहर तो ट्रीज़ जो होंगे वो सबमर्ज होंगे, ट्रीज़ डेड हो जाएंगे। ठीक है, तो ये मेन इनका फोकस रहता है।
Which of the following areas were farmers agitation when higher priority was given to water supply in urban areas particularly during drought? तो यहाँ पे आपको बताना है किस एरिया की ये बात हो रही है, इस तरीके की बात किस एरिया की है, तो साबरमती बेसिन की ये बात है। अभी हमने ऐसा क्वेश्चन एक देखा था। Which of the following areas are gulls and kuls use to channel water for agriculture? तो गुल्स और कुल्स कहाँ पर यूज़ होते हैं, ठीक है, वाटर को चैनलाइज करने के लिए, तो बहुत सिंपल सा रीज़न है वेस्टर्न हिमालयाज़, ठीक है, कई क्वेश्चन देख चुके हैं ऐसे। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चंस नहीं है, तो यही हमारे आज का आखिरी सवाल था, ठीक है। तो आज के फ़िलहाल हमारे पास कुछ 117 क्वेश्चंस थे। आप लोग को अगर इतने क्वेश्चन समझ में आ गए हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आए तो एक बार आप फिर से लेक्चर को देख सकते हैं, सारे क्वेश्चंस को आप याद कर लीजिए, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चंस आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। बाकी के चैप्टर्स के MCQs के लिए आप लोग प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं, चाहे वो साइंस की हो, चाहे वो मैथ्स की हो, चाहे वो SST की हो, ठीक है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही रखेंगे। Thank you very much, good bye, जय हिंद।